Hello guys, welcome back to my channel. आज हमारे सामने KTM RC 125 बात करेंगे इसी गाड़ी के बारे में। आज के हमारे इस वीडियो में जानेंगे इसमें क्या क्या चेंजेस किए हैं KTM ने BS6 model में, जानेंगे इसकी एक शोरूम प्राइस और ऑन रोड प्राइस, और जानेंगे इसका क्या माइलेज है। तो अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe to my channel and video को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे फ्रंट से। यहाँ पे हमें विंड वाइज़र देखने को मिलता है जो कि ट्रांसपेरेंट है, और यहाँ पे हमें एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं मिरर्स में लगे हुए, जैसे हमें 390 RC 390 में देखने को मिलते थे। यहाँ पे एक बार गाड़ी को ऑन करते हैं और यहाँ पे हमें DRLs देखने को मिलेंगे एज़ यूजुअल और प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स। अगर हम नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे मड गार्ड जो है हमें वाइट कलर में देखने को मिलता है। यहाँ पे अगेन हमें जो है 110 बाई 70 सेक्शन के आर सेवनटीन रेडियल टायर्स देखने को मिलेंगे जो कि ट्यूबलेस है। यहाँ पे ऑरेंज कलर का रिफ्लेक्टर और इन्वर्टेड फ्रंट सस्पेंशन हमें देखने को मिलता है इस गाड़ी में। यहाँ पे जो है ये वाइज़र को एक्सटेंड किया है, जो ट्रांसपेरेंट आपको दिख रहा होगा, तो ये मुझे एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के हिसाब से बहुत अच्छा लगा। अगर हम गाड़ी के लेफ़्ट साइड में आते हैं तो यहाँ पे हमें एक वाइट कलर की लिबरी मिल जाती है जिसके ऊपर आरसी लिखा हुआ मिलता है बड़े अक्षरों में, KTM का ब्रांडिंग किया है। और अगर इंजन की तरफ आए तो यहाँ पे हमें 124.7 सीसी का इंजन मिलेगा जो कि 14.5 PS of power generate करेगा और आपको 12 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क भी देखने को मिलेगा इस गाड़ी में। यहाँ पे हमें मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलता है। और अगर हम पीछे की तरफ आए तो यहाँ पे हमें सारी गार्ड देखने को मिलेगा जो कि इंडिया में कंपलसरी है। और यहाँ पे अगर हम ऊपर की तरफ आए तो यहाँ पे RC one twenty five under the seat लिखा हुआ हमें स्टिकर देखने को मिलता है। ये गाड़ी का लेफ्ट साइड प्रोफाइल व्यू है। ये गाड़ी का राइट साइड प्रोफाइल व्यू है। और अगर हम रियर टायर की ओर आए तो यहाँ पे हमें 150 बाई 60 सेक्शन का रेडियल 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे हमें ऑरेंज कलर में एलॉय व्हील देखने को मिलता है, रियर डिस्क भी देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे हमें सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है इस गाड़ी में। और यहाँ पे गाड़ी को मूव करने के लिए यहाँ पे एक हैंडल दिया है। यहाँ पे स्टील ट्रेलिस फ्रेम के साथ में हमारी ये RC 125 आती है। यहाँ पे अंडर बेली हमें Exhaust का इस RC 125 में, और बाकी जो है मुझे Exhaust नोट में कुछ खास फ़र्क नहीं लगे। और बाकी यहाँ पे KTM का ब्रांडिंग किया है।
मिरर का जो साइज़ है वो ठीक ठाक है, आप आराम से देख सकते हो और ये एक ही डायरेक्शन में रोटेट होगा। और यहाँ पे अगर हम इंस्ट्रूमेंट कंसोल की तरफ आए तो यहाँ पे हमें कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलते, सेम आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे कुछ इंडिकेशन से गियर इंडिकेटर हमें मिलता है। यहाँ पे अगर एबीएस का हमें देखने को मिलता है लाइट और बाकी कुछ खास चेंज नहीं किया है। यहाँ पे इंजन माल फंक्शन का लाइट दिया है। यहाँ पे क्लिप ऑन हैंडल बार्स के साथ में ये गाड़ी आएगी आपकी। और यहाँ पे हैंडल्स पे एज यूजुअल बटन्स दिए हैं। ये गाड़ी का मैं टॉप व्यू आपको दिखाता हूँ। ये गाड़ी का रियर व्यू है और यहाँ पे कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए हैं। यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर्स हमें देखने को मिलेंगे और ये रियर टायर जो है ये हमें बहुत ज़्यादा बड़ा मिलता है। आपको पता नहीं चलेगा कि ये गाड़ी 125 सीसी की है जब तक आप इसका स्टिकर नहीं देखते। तो ये एक अच्छी बात लगी मुझे कि टायर, रियर टायर बड़ा दिया है। यहाँ पे अगर सीट की तरफ आए तो थोड़ा मुझे कुशनिंग इसका हार्ड लगा as compare to other bikes. और यहाँ पे भी थोड़ा कुशनिंग किया है लेकिन ये थोड़ा हार्डर साइड है। यहाँ पे पिलियन अगर बैठता है तो उसके लिए थोड़ा अनकंफर्टेबल रहेगा क्योंकि यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स ऊपर के साइड में नहीं दिए हैं। यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स जो है दिए हैं नीचे सीट के, तो ये थोड़ा अनकंफर्टेबल रहेगा पिलियन के लिए होल्ड करने में। आप देख सकते हो तो सीट के नीचे यहाँ पे है। यहाँ पे Exhaust नोट देख लेते हैं। तो अब बात करते हैं गाड़ी की एक्स शोरूम प्राइस और ऑन रोड प्राइस की। यहाँ पे ex showroom price 1.55 lakhs है और ऑन रोड प्राइस इस गाड़ी का जाएगा 1.75 टू 1.8 लैक्स तक। और ये स्टेट वाइज डिफर करेगा। इस गाड़ी का माइलेज आपको 45, 40 टू 45 के एम पी एल तक आपको मिलेगा इस गाड़ी का माइलेज। तो this is it for now guys. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो do hit the like button and do subscribe to my channel and bell icon को भी ज़रूर दबा देना। And thanks for watching.